Hello friends, एक बार फिर से स्वागत है आपका आज की एक और नई gold एनालिसिस वीडियो में, जिसमें हम एनालाइज करेंगे gold में वन आवर के टाइम फ्रेम और 15 मिनट के टाइम फ्रेम में। देखेंगे आज हमें gold में वन आवर के टाइम फ्रेम पे कहां सपोर्ट और रेजिस्टेंस एरियाज देखने को मिल रहे हैं एंड 15 मिनट के टाइम फ्रेम में आज हम gold में किस तरीके से एक सिंपल टेक्निकल एनालाइज कर सकते हैं। साथ ही साथ हम समझने वाले हैं प्रीवियस डे हमारा gold में क्या एनालाइज रहा और मार्केट ने किस तरीके से ट्रेड किया है। तो दोस्तों वीडियो काफी हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको इस वीडियो से एक नॉलेज और एक आइडिया मिलेगा जो कि आज आपको एनालाइज करने में काफी ज्यादा मदद करेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम समझते हैं कल के दिन का हमारा gold में क्या एनालाइज रहा और मार्केट ने किस तरीके से ट्रेड किया है। तो दोस्तों कल के दिन की अगर बात करें तो बहुत ज्यादा सिंपल सा हमारा एनालाइज था। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे तो एक ट्रेंड लाइन यहाँ पे हमने मार्क किया था, साथ ही साथ यहाँ पे हमने कंफर्मेशन के लिए एक यहाँ पे रेजिस्टेंस एरिया मार्क किया था। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये हमारी ट्रेंड लाइन का वेव का एक रेजिस्टेंस एरिया था। तो यहाँ पे हमने क्या किया, इसी एरिया को यहाँ पे एक्सटेंड कर दिया था कुछ इस तरीके से। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको क्लियर देखने को मिलेगा जब मार्केट यहाँ से रेजिस्टेंस ले रहा था, हमारी ट्रेंड लाइन का वेव का रेजिस्टेंस ले रहा था, यहाँ पे उसी टाइम से हमारा क्या व्यू था, हमारा व्यू था मार्केट यहाँ से रिजेक्शन कर सकता है, फॉल कर सकता है। अब कहाँ तक फॉल कर सकता है उसके लिए हमने क्या किया था, एक सपोर्ट मार किया था। मैं आपको सपोर्ट भी मार करके यहाँ पे दिखाना चाहूंगा। ये था हमारा एक सपोर्ट एरिया, ठीक है, ऐसे करके हमने मार किया था ये, ठीक है, ये था हमारा सपोर्ट एरिया, ठीक है। इसी के साथ साथ यहाँ पे हमारा एक और सेकंड सपोर्ट भी था। कौन सा सेकंड सपोर्ट था, ये वाला। चलिए वो भी मैं आपको मार करके यहाँ पे दिखाना चाहूंगा। ये था हमारा सेकंड सपोर्ट एरिया ऐसा करके, ठीक है। अब यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे दो सपोर्ट एरिया, ठीक है। फर्स्ट सपोर्ट तो हमारा ये वाला हो जाएगा एंड सेकंड सपोर्ट ये वाला हो जाएगा। मैंने आपसे क्लियर बोला था मार्केट यहाँ से first top and second top जैसा यहाँ से बना सकता है और यहाँ से रिजेक्शन कर सकता है। कहाँ तक रिजेक्शन कर सकता है, हमारे फर्स्ट सपोर्ट लेवल को रिस्पेक्ट कर सकता है। इसके बाद फिर मार्केट यहाँ से अप मूव दिखा सकता है, या फिर अगर फर्स्ट सपोर्ट को भी ब्रेक करता है तो फिर सेकंड सपोर्ट हमारा काफी स्ट्रॉन्ग है, फिर यहाँ से मार्केट अप मूव दिखा सकता है। और एग्जैक्ट देखिए मार्केट ने काफी अच्छे से हमारे फर्स्ट सपोर्ट को ही रिस्पेक्ट किया, यहीं से मार्केट ने देखो काफी अच्छे से अप मूव दिखाया। तो ये था फ्रेंड्स कल के दिन का हमारा सिंपल सा एनालाइज। ये जो कल हमने एनालाइज किया था, इस इमेज को मैंने आपके साथ टेलीग्राम चैनल पर भी शेयर कर दिया था। जैसे कि आप देख पाएंगे यहाँ पे ये मैंने आपको फर्स्ट सपोर्ट यहाँ पे मार्क करके दे दिया था, जब मार्केट यहाँ से रेजिस्टेंस ले रहा था उसी टाइम पे कि मार्केट यहाँ से रिजेक्शन कर सकता है फर्स्ट सपोर्ट के आसपास। अगर इसको भी ब्रेक करता तो फिर सेकंड सपोर्ट ये वाला है हमारा। ऐसे करके मैंने आपके साथ कल यहाँ पे सपोर्ट एरिया भी मार्क करके दे दिया था। I hope आपने भी इस तरीके से अपना सपोर्ट मार्क किया होगा और काफी अच्छे से अपना ट्रेड प्लान किया होगा। दोस्तों जो भी हमारा टुडे एनालिसिस होता है उस इमेज को मैं आपके साथ टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूं ताकि आप भी इस तरीके से अपना परफेक्ट सपोर्ट और रेजिस्टेंस एरियाज मार्क कर पाएं। अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है ट्रेडर्स तो बहुत कुछ मिस कर रहे हो, क्योंकि जो भी हमारा एनालिसिस होता है उसको मैं डेली आपके साथ शेयर कर देता हूं ताकि आप भी परफेक्ट खुद से एनालाइज कर पाएं। तो अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा जो कि एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए अब हम समझते हैं आज हमें gold में क्या सेटअप देखने को मिल रहा है और किस तरीके से हम एक simple Technical analyse कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम एनालाइज करेंगे वन आवर के टाइम फ्रेम में। वन आवर के टाइम फ्रेम पे यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है, एक रेजिस्टेंस एरिया, काफी अच्छा सा ये एक रेजिस्टेंस एरिया है। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा मार्केट इस लेवल को रिस्पेक्ट कर रहा है। प्रीवियस टाइम अगर आप देखेंगे तो मार्केट ने देखो कितने अच्छे से इस लेवल को रिस्पेक्ट किया है। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे मार्केट ने बहुत अच्छे से होल्ड किया, इसको यहाँ से सपोर्ट लिया, अगेन मार्केट ने सपोर्ट लिया, ब्रेकडाउन किया, ब्रेकडाउन के बाद देखो रिटेस्ट किया। यहाँ पे ध्यान से देखो आप, मार्केट ने इस लेवल को ब्रेकडाउन करने के बाद रिटेस्ट किया, फिर मार्केट ने यहाँ से फॉल किया, अगेन मार्केट इस लेवल का रेजिस्टेंस ले रहा और यहीं से देखो मार्केट नेगेटिविटी शो कर रहा है। तो जो यहाँ पे हमने एरिया मार्क किया है रेजिस्टेंस का, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस एरिया है। लेवल की बात करें 1938.367 एंड 1934.451 का ये हमारे लिए एक रेजिस्टेंस एरिया देखने को मिल रहा है जिसको मार्केट काफी अच्छे से रिस्पेक्ट कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने क्या किया, वन आवर के टाइम फ्रेम में एक रेजिस्टेंस एरिया को यहाँ पे मार्क कर लिया। ठीक है, चलिए तो अब हम चलते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम में। 15 मिनट के टाइम फ्रेम में हमें किस तरीके से यहाँ पे कंफर्मेशन लेना चाहिए और कैसे यहाँ पे हमें और एक्स्ट्रा एनालाइज करना चाहिए। दोस्तों यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको एक ट्रेंड लाइन भी मार्क होता हुआ देखने को मिलेगा। हमें क्या करना है, first low and second low, इसको यहाँ पे ऐड कर लेना है और इसी को यहाँ पे सिंपल ऐसा करके एक्सटेंड कर देना है। अब देखिएगा यहाँ पे आपको काफी अच्छे से आपका ट्रेंड लाइन यहाँ पे मार्क होता हुआ देखने को मिलेगा। यहाँ पे काफी अच्छे से ट्रेंड लाइन को रिस्पेक्ट किया है। अब मार्केट यहाँ से रिजेक्शन कर रहा है तो कहाँ तक रिजेक्शन कर सकता है, आपका परफेक्ट ये एक सपोर्ट एरिया निकल के आ जाता है। यहाँ पे एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा हम क्या कर सकते हैं, एक्स्ट्रा कंफर्मेशन के लिए यहाँ पे हम एक सपोर्ट को भी ऐसा करके मार्क कर सकते हैं। ये भी बहुत अच्छा सा सपोर्ट एरिया है। ठीक है, ऐसा करके हम इसको पूरा मार्क कर लेंगे। अब ध्यान से देखो यहाँ पे हमारे पास ये काफी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हो जाता है क्योंकि फर्स्ट हमारे ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, साथ ही साथ ये एक सपोर्ट एरिया भी है। प्रीवियस टाइम मार्केट ने इस लेवल को रेजिस्टेंस लिया था, ब्रेकआउट किया, ब्रेकआउट के बाद यहाँ पे मार्केट इस लेवल को सपोर्ट लेने भी आ सकता है, ठीक है। इस लेवल का तो मार्केट रिजेक्शन यहाँ तक कर ही सकता है, ऐसा करके यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब देखो यहाँ से अगर आप और भी एक्स्ट्रा कंफर्मेशन लेंगे तो वो कैसे ले सकते हैं। सिंपल आपको क्या करना है, ये वाला आपको लो पकड़ना है एंड ये वाला हाई पकड़ना है और फीवो को मार कर देना है। देखिए मैं यहाँ से आपको मार करके दिखाता हूँ, लो से पकड़ेंगे हम और हाई तक फीवो को मार करेंगे तो देखिए यहाँ पे जो हमने सपोर्ट एरिया मार किया है इस एरिया पे हमें काफी स्ट्रॉन्ग लेवल देखने को मिल रहा है फिबोनाची का, फर्स्ट 0.5% का एंड सेकंड 0.618% का। कितना स्ट्रॉन्ग लेवल है ये। मार्केट हमेशा मैक्सिमम टाइम इस लेवल्स को रिस्पेक्ट करता है, जैसे कि मैं आपको हमेशा मार्क करके दिखाता हूँ। तो प्रोबेबिलिटी क्या है कि मार्केट यहाँ से रिजेक्शन वगैरह करे तो कहाँ तक कर सकता है, हमारे सपोर्ट लेवल के आसपास। अब ध्यान दीजिए, ऐसा नहीं कि बस 100% मार्केट इसी को रिस्पेक्ट करेगा, हो सकता है मैं भी यहाँ से फॉल वगैरह करे। अगर फॉल करता है तो फिर कहाँ तक फॉल कर सकता है, नेक्स्ट सपोर्ट कौन सा दिख रहा है, तो ये वाला है हमारा नेक्स्ट सपोर्ट लेवल, ये वाला, ठीक है। ऐसा करके हम इसको मार्क करेंगे। अब ये वाला हमारा सेकंड सपोर्ट क्यों हो जाएगा, क्योंकि ये हमारी ट्रेंड लाइन का वेव का सपोर्ट है, ठीक है। ये हमारी ट्रेंड लाइन का वेव का सपोर्ट है। अगर इस सपोर्ट को भी ब्रेक करता है तो फिर ये हमारा सेकंड सपोर्ट यहाँ पे निकल के आ जाता है। जैसे कि ये हमारा फर्स्ट सपोर्ट और ये हो जाएगा सेकंड सपोर्ट। अब मैं यहाँ से आपको लेवल्स चेक करा देता हूँ। फर्स्ट सपोर्ट लेवल का जो एरिया है 1929.805 एंड 1927.817, ठीक है। सेकंड सपोर्ट एरिया है हमारा 1924.607 एंड 1922.608 का ये हमारा सेकंड सपोर्ट एरिया यहाँ पे दिख रहा है दोस्तों। अब यहाँ पे देखो आपको एक और पैटर्न देखने को मिलेगा। मैं अगर आपको यहाँ से चार्ट को थोड़ा जूम करके दिखाना चाहूँ तो आपको क्लियर समझ में आएगा यहाँ पे कौन सा पैटर्न है। ध्यान से देखो आप कौन सा पैटर्न दिख रहा है आपको ये। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको ये एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न देखने को मिलेगा, कुछ इस तरीके से देख सकते हैं आप। परफेक्ट मार्केट ने left shoulder, head and right shoulder create किया है और ये हमारे हेड एंड शोल्डर का क्या है, निक लाइन। जैसे ही हमारे निक लाइन को ब्रेक डाउन करता है तो प्रोबेबिलिटी क्या है, हमारे फर्स्ट सपोर्ट को मार्केट रिस्पेक्ट करे, ठीक है। तो वह मार्केट यहाँ से रिजेक्शन कर सकता है। कैसे कर सकता है, जैसे ही हमारे निक लाइन को ब्रेक डाउन करे, ब्रेक डाउन के बाद रिटेस्ट, रिटेस्ट के बाद यहाँ से फॉल वगैरह भी कर सकता है, ठीक है। ऐसा करके यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे ये वाला जो रेजिस्टेंस है ना, जो हमने मार्क किया है, पूरा एरिया है, ठीक है। अगर इस एरिया का ब्रेकआउट करता है तो फिर हो सकता है मे बी यहाँ से हमें एक अप मूव ही देखने को मिले gold. तो ऐसा करके फ्रेंड्स आज के दिन हम gold में वन आवर के टाइम फ्रेम और 15 मिनट के टाइम फ्रेम में एक सिंपल टेक्निकल एनालाइज कर सकते हैं। यहाँ पे जो हमने वन आवर के टाइम फ्रेम और 15 मिनट के टाइम फ्रेम में एनालाइज किया है, इस इमेज को मैं आपके साथ अभी जस्ट टेलीग्राम चैनल पर भी शेयर कर दूंगा, ताकि आप भी इस तरीके से अपना परफेक्ट रेजिस्टेंस, सपोर्ट मार्क कर पाएँ, ठीक है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी, एनालाइज पसंद आया होगा। अगर आपको इस वीडियो से थोड़ा भी हेल्प मिला, थोड़ा भी आपको एनालाइज पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों, और चैनल पर नया हो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को हिट कर लें ताकि ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आगे मिलती रहे। तो मिलते हैं फिर एक और ऐसी ही नई एनालिसिस वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.